हांजी स्टूडेंट्स इस वीडियो दे विच मैं क्लास प्लस टू दा विशा पंजाबी चोन वी पंजाबी लेक्टिव दा सेंपल पेपर लेकें ना विद्द स्टूशन तांकि तुसी प्रीबोड ते फाइनल अग्जाम दी वधिया त्यारी कार सकों क्योंकि जड़ेकी सेंपल पेपर दे विचे स्लेक्टड गोशन जीद ते वे उन्देने जड़ेकी एक्जाम दे विच आप आजान देने फर्स्ट है इक जो दो शब्द ने विचूत्तर देना फर्स्ट गोशना किसा कापता रदा पहला कवी किसनू मन्ने जान्द है ता किसा कापता रदा जड़ेकी पहला कवी मन्ने जान्द है दमोद्दर नू ते दमोद्दर दी रचना सी हीर किसा कापता रदा पहला कवी द नेक्स्ट है तेड़ा साहित रूप सब्तो वद प्राचीन साहित रूप है ता प्राचीन साहित रूप जड़े की मन्ने जान्दा है कपता कपता साहित रूप नू कपता दे साहित रूप नू सब्तो प्राचीन मन्ने जान्दा है ते कपता नू जड़े की साहित दा जेठा प्लेठा रूप भी कहा जान्द है तेथिया हुगा कपता नेक्स्ट गोश्चन है साहित दे कोई दो रसां दे ना लिखो ता साहित दे वीच जड़े की नौस थाई रस ने जिना दे वीचो तुसी किसे दे वीजड़े की दो दे नेम लिखने ने जिमें तुसी लिख सादर नेक्स्ट गोश्चन है दारा सिंग ने सब्तो पहला केडी फिलम वीच खुश्चती कित्ती ता दारा सिंग ने जड़े की सब्तो पहला फिलम दे विच जड़ी कुश्चती कित्ती सी ओधा नाम सी दी वर्ल्ड इज़ी की फिल्म दा नाम सि नेक्स्ट है फिफ्त गोश्च्ट्ट Bowman शरी गुरु नानक देव जीदी किसे इक रचना दा नालिखो ता जड़ी तो हड़ी पार्ट पूस्ट के दे विच्च दर्ज कीसे इक रचनाद नाम लिखना ता उन्ह दे विच्चो दसी लिखोंगे लिख्साद्यों पवण गुरू पाणी पिता पवण गुरू पाणी पिता ते जान तुसी लिख्साद्यों हक्क प्राया नानका इस तो लावाज जड़ी की होर्वुधाड पार्ट पूस्ट के दे विच्च दर्जने जड़ी की उना दे विच्चो दूसी लिख्साद्यों नेक्स्ट है आग गे वह चौनवे प्रेशन ने फर्स्ट है कप्तानू रूहाँ दी बोली किस कवीने मन्या है ता कप्तानू जड़ी की रूहाँ दी बोली मन्या है ता उस कवीदा नाये दांचरा ससा प्रफेसर पूरण सिंग ने जड़ी की कप्तानू रूहाँ दी बोली किया है ते बलबले आवाला जड़े की वे रोक उशाला क्या है वर्ड्स वर्थ ने ते रूहां दी बोली क्या है परफेस्टर पूरण सिंग ने नेक्स्ट अगे नेक्स्ट गोश्चिन नंबर सेकिंड शांद किन्नी परकारदे हुंदे हान तादा अंचरा उड़ा शांद जड़े की नेक्स्ट गोश्चिन शांद किन्नी परकारदे हुंदे हान तादा अंचरा उड़ा तिन परकारदे शांद जड़े की तिन परकारदे हुंदे हान वर्निक शांद मात्रिक मात्रिक ते गन्निक शांद तिन प्रकार देड़े की शांद हुंदे हन नेक्स्ट गोश्चन थर्ड पांच निवाजा वक्त पंच पंजा पंजे नौ किस गुरु साहिब दी रचन है ता एहे जले की शिरी गुरु नानक देवजी दी रचन है एदा अंसरा इली थर्ड अंतरा गुरु नानक देवजी नेक्स्ट अगे फोर्थ मनुख नाल मनुख दा मेल जिन्दगी दी महान कट나 हुंदी है स्वैजीवणी अंश देलेख कदा ना दसो ता एहे जले की स्वैजीवणी अंश देलेख कदा ना है एदा अंतरा इली गुर्वक्ष सिंग प्रीत लडी मनुख नाल मनुख दा मेल जिंदगी दी महान कटना हुं दी है तहस वैजी वनी दा अंशा गुर्वक्ष सिंग प्रीत लडी ते नेक्स्ट है, फिफ्थ नेंकस्ट है अगे सही गल्त दसनेने फर्स्ट है इकांगी विच पात्राने गिनती नाटक दे पात्राने मकावले वद हुन्दी है तेहे गल्ट क्योंकि इकांगी देविच पात्रा निगिंती सीमत हुंदी है सेक्टिंड है शाह हुसेन अंसार फकीरी दा मारग सुखा है तेहे भी गल्ट है क्योंकि शाह हुसेन देविच पात्रा निगिंती सीमत हुंदी है मुश्किल है थर्ड माता दुर्गाजी चंडी दीवार दी नाईका है ताहे स्थीक है फोर्थ है कोरडा एक मात्रिक शंद है ताहे गलत है क्योंकि कोरडा एक मात्रिक शंद नी है एक वर्निक शंद है नेक्स्ट अगें खाली स्थान ने फर्स्ट अट डैश नूरसांदा राजा कहा जानदा है ताँ नौरसांदे विचोनिडे की शिंगार रस नूरसांदा राजा कहा जानदा है एथेवना शिंगार रस नेक्स्ट है कहानी डैश साहित दा रूप है ताँ कहानी जड़ी की गल्प साहित दा साहित रूप है एथेवना गल्प साहित नेक्स्ट है थर्ड अगे कारबाप दा डैश लखा लेद्या सालूआ दा टेर तैथेवना नौ लखा तुस्य अथे जीदे की टिक्क कर सकते चाथे फिल भी कर सकते हो नेफ्ट ट्रैक गे फोर्थ शेक फरीद जीदी बहुती रचना शबदा आते डैश वीच मिल्दी है अथे होगा शलोक का ले विच शेक फरीद जीदे जीदे की 112 शलोक ते चार शब्दा जड़ेकी दो राग आसा देविचे, ते दो राग सुही देविचे, आदग्रन सायव देविचे दर्जहन नेक्स्ट गोल्षन है, गोल्षन नम्बर फिफ्ट, नम्बर दा डैश ने मेनू तस्वीरां खिचन दा शौंक पाया ते थे अंसर आओगा, इना चार शब्देविचे चूनना, नूर खान, नूर खान ने जड़ेकी दस्वीरां खिचन दा शौंक पाया सी प्रिंसिपल तेजा सिंगनू, नूर खान नेक्स्ट अगे, काव सत्रां दत्य हो जाने, तुसी एक दी जड़ेकी व्याख्या करनी है, उड़ा पामेगा दीदार साहिब्दा, फकीरा होर वी नीवा हो, ता एहे है, जड़ेकी एहे काव टोटा, काव सत्रां दर्जने, शाहुशेन दी काफी यहे, शाहुशेन दी का एक करना नेक्स्ट है दुख दारू सुख रोग पाया जा सुख ताम ना हुई ताहिए जिड़े की शलोक है शिरी गुरु नानक देव जी दा जिड़े की है शलोक है तुसी यह दी व्याख्या करनी है नानक देव जी ते जड़े की है जड़े तुसी काव तुट्टे दी व संक देने ते अग्यों धी व्याख्यारे थ्री मांक्स ने तें टोटले 5 मांक्स दीयः नैक्सट धाक अबता दा केंदरी पाव लिखन देड़े कि 4 मांक्स ने ते नेक्स्ट उस्त तो अग्ये जिड़े की 7 marks दा गोष्चन जिस दे विच पिल्लू जा वारिशा दी पंजाबी सायतरूं की देनों ते नोट लिखना जा चंडी दी वारते नोट लिखना તે નાજ્ટ ડાગેકી આપવીત્યાંદે વિચો કોશ્ણ પુષ્ણે ને 4 કોશ્ટને ને નેમવાગીચો ક૷્ણને ને ને નેક ते हारी कजड़ी की फोर मांक्स दाहे थांक्स स्टूदेंट्स